नहीं विद्या नहीं बल, नहीं कर को दाम, मोसे पतित गरीब को तुम पति राखो राम। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, उमापति महादेव की जय।
का उपाध्याय, सुना है पाणे जी फिर धर्म संसद के अध्यक्ष चुन लिए गए हैं।
अरे जिन संत महंतों को काम ना धाम, वही उनको आगे किए हुए हैं और हमारी उम्र डंडा दिए हुए हैं। अब साधु संतों के मुंह कौन लगे? अब पाणे पंडों को जीने नहीं देंगे। एक तरफ आरक्षण बामनों को मार रहा है, दूसरी तरफ धर्मनाथ पड़वा।
अरे ऐसा न कहिए महाराज, पाणे जी धार्मिक हैं, विद्वान हैं।
अरे तो विद्वान है तो क्या बामनों की ही मारेंगे हैं? देखा नहीं था कल काशी के संत महंत पंडों के सामने गरज गरज के कह रहे थे कि सनातन धर्म को जितना खतरा विदेशियों से नहीं है उतना स्वदेशी बामनों से है। हाँ। वो देखिए कैसा गर्व से चला आ रहा है। <laughs> आइए। हर हर महादेव पाणे जी।
बधाई हो पाणे जी।
गुरुर् ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर।
Har Har Mahadev, Hara Hara Mahadev. So pay attention to this Assi Ghat, the famous Ghat. You know, Lord Rama, the great Rama, the son of Dasharatha, brother of Lakshmana and Bharata, husband of Sita, who killed Ravana. His life story book, written by Tulsi Dasa, this Ghat has finished his career here. He wrote a book of Big Ramcharitmanas. So this is a Ghat, Holy Ganga. People come here, they take bath, remove sin from their body. So make sin, take bath in his holy water. You can see these pandas, the great pandas, sannyasis, sadhus under their umbrella.
Om केशवाय नमः।
See what we say here, जो मजा बनारस में, वो पेरिस में, ना फारस में. What you enjoy here, you enjoy nowhere. Now see there, how wonderful Indian.
अरे भागो, बन्नी गुरु आया है, भाग बे सौम्य भाग।
और ये साले सार्वजनिक प्रदूषण अभियान छेड़ रखे हैं।
का गन्नी गुरु, लोगों को जीने भी नहीं दोगे?
साले गंगा में पाप भी धोएंगे और पिछवाड़ा भी, और बोलेंगे जय गंगा मैया।
पर चवानी अठन्नी लेके तुम छोड़ भी तो देते हो।
मुफ्त में कौन सा काम होता है इस देश में? अरे करप्शन तो हमारा नेशनल कैरेक्टर बन गया है।
और तुम यहां बैठे बैठे क्या उखाड़ रहे हो? चलो पप्पू की दुकान पे चाय पिलाओ।
हम न जाएंगे पप्पू की दुकान पर। अरे गंजेड़ी भांगेड़ी बैठक बाजों का अड्डा बन गया है वो, जिसको देखो वही राजनीति पेल रहा है।
चाय ना पिलाना है तो ना पिलाओ भोसड़ी के, लेकिन एक बात जान लो, अस्सी पे कहीं लोकतंत्र है तो है पप्पू की दुकान पे। इस देश में दो ही संसद हैं, एक दिल्ली में और दूसरी पप्पू की दुकान में। आना है तो आओ और नहीं आना है तो हमारे एल से जाओ तुम बच्चन की दुकान पर।
देख रहे हैं गुरुदेव, क्या खबर छपी है। भारतीय संस्कृति के भाजपाई चरवाहों ने ऐलान किया है कि इस बार का होली का कवि सम्मेलन नहीं होने देंगे। कहते हैं अश्लील है, फूहड़ है, गंदा है। अगर इसे करना हो तो शहर के बाहर जाओ, गंगा के उस पार जहां कोई ना सुने। अगर हुआ तो गोली चल जाएगी, लाशें बिछ जाएंगी।
ओ राधेश्याम पड़वा, सुन लो हमारी बात और जाके कह दो अपने संस्कृति के रक्षकों से कि जो भाषा में गाली, गंदगी और न जाने क्या क्या देखते हैं, अस्सी के लोग उन्हें चूतिया कहते हैं।
और तुम लोग उल्टी गंगा बहा रहे हो हा? अरे हर हर महादेव के साथ भोसड़ी के का नारा तो काशी का सार्वजनिक अभिवादन है भैया।
आप लोगों के लिए इन दोनों में कोई फर्क है कि नहीं?
है ना, पहला जरा जोर लगाकर बोलना पड़ता है, दूसरा चाहे न चाहे अपने आप गले से फूट पड़ता है।
और भोसड़ी के जिसे तुम गाली समझते हो वो अस्सी की राष्ट्रभाषा है। और एक बात बताओ, बिना गाली के यहाँ प्यार और आशीर्वाद का लेन देन होता है क्या?
और सुन लो राजकिशोर, जिसने अपनी मां का दूध पिया हो वो हमारे सामने आवे और रोक के दिखा दे होली का कवि सम्मेलन। ये गया सिंह प्राचार्य हरिश्चंद्र कॉलेज अपनी जान दे देगा, लेकिन काशी की परंपरा को टूटने नहीं देगा।
ए राधेश्याम, अरे धर्मनाथ पड़वा के अध्यक्ष बनने की खुशी में चलो सबको चाय पिलाओ।
हर हर महादेव, हर हर महादेव। ये कौन है?
कौन है? कौन है दुकान का मालिक? सालों बिना लाइसेंस के भांग बेचते हो?
साहब लाइसेंस?
लाइसेंस कहाँ है? लाइसेंस दिखाओ। ये ये क्या? चलिए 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 बाहर निकलिए, बहुत हो गया राष्ट्र चिंतन, चलिए बाहर निकलिए, हमें दुकान को सील करनी है। कड़िया बनाओ सालों को।
जी सर।
और दुकान को सील करो। हम्म, उठो।
हटो, कोई अपनी जगह से नहीं हिलेगा।
Sharma ji, सिर देख रहे हो मेरा? खलवाट, खोपड़ी पर एक भी बाल नहीं है। तुम्हारे डंडे का वार इसके ऊपर भरपूर पड़ेगा। मार सको तो मार लो, मगर भोसड़ी के शर्मा, तुम काशी की परंपरा और संस्कृति को बदलना चाहते हो? तुम्हारी हैसियत ही क्या है जो तुम हजारों हजार साल से चली आ रही काशी की संस्कृति और परंपरा को बदल सको? तुम्हारे जैसे पता नहीं कितने दरोगा दरोगी आए और गए, मगर काशी की संस्कृति और परंपरा कायम है और कायम रहेगी। अंग्रेजी कमोड पर बैठकर झाड़ा करने वाले शर्मा, तुम क्या जानो कि भांग का संबंध दिव्य निपटान से है। दिव्य निपटान का संबंध तन और मन से है। तन और मन का संबंध मानव अस्तित्व से है और मानव अस्तित्व का संबंध अस्सी से है। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई दरोगा कि तुम महाकाल के भोग को नशा कहो?
इससे पहले कि ये लोग धार्मिक उन्माद फैलाए, निकल लो, चलो।
और सब ठीक बहनी?
हाँ, राम राम।
राम राम। कैसी हो सवित्रा बहनी?
आओ रामदेव, कहाँ से सान लिए हो इतने? सुबह सुबह काम छोड़ के तुम्हारी सेवा करें हम, हैं? जाओ जाके कपड़े पहनो। अभी तक ऐसे ही खड़े हो?
हम्म।
हम्म, चलो जाओ जाके छत पे खेलो, जाओ बेटा।
आओ चलो छत पे खेलते हैं।
और कहो रामदेव,
का कहें सवित्रा बहनी, तुम तो देख ही रही हो महंगाई कितनी बढ़ गई है। खाने वाले पांच मुंह और कमाने वाला एक। कंपटीशन भी कितना बढ़ गया है। मल्लाहों को आजकल मिलता ही क्या है, घाट घाट पर सैर कराने का ठीक ठाक पैसा मांगो तो कहते हैं लूट रहे हैं तीर्थयात्रियों को।
पर विदेशी यात्री तो दिल खोल कर दे रहे हैं। मोहल्ले के मल्लाह खटिक और कर क्या रहे, लूट ही तो रहे हैं विदेशियों को कोठरियां किराए पर दे देकर। तुम भी एक किराएदार रख लो रामदेव, जैसे रामधन मल्ला ने एक अंग्रेजन को रखा है।
अरे इन अंग्रेज औरतों को तुम नहीं जानती बहना, बड़ी वो होती हैं।
तो आदमी रख लो, हैं?
<laughs> बहना तुम भी ना।
Come, पालगी चाची भीतर आए।
बिल्कुल नहीं, कोई फोटो वोटो नहीं खिंचाना हमें, निकलो यहाँ से।
Thank you, welcoming you, but entry later. Ladies busy in daily puja.
Right.
Come, I will show you Monkey God Temple. Beautiful, big one.
हरामी, जब देखो घर में घुसने के बहाने ढूंढता रहता है। रास्ते में मिलो तो ऐसे घूरता है जैसे खा जाएगा हमको।
क्या बात कर रही है?
पांडे जी, सूरज चढ़ाया है पर अभी तक जजमान नहीं आया चकाचक।
उपाध्याय जी, देने वाला ऊपर वाला, जजमान क्या देगा भोसड़ी के?
हाँ।
देने वाला तुम्हारे सामने खड़ा है पांडे।
भोलेनाथ को तो छोड़ दो, कोई और रूप बनाओ और कमाओ।
बहुत चौंको मत, तुम भी उसी का दिया हुआ खाते हो और मैं भी। कोई है यहाँ जो भोलेनाथ का रूप ना हो? चलो अब शीशा दो। हम्म, अब चंदन भी दे दो। देख नहीं रहे हो गर्मी से चंदन पिघल रहा है।
तो अपना सिंगार पटार साथ में लेकर चला करो, मुफ्त में थोड़ा ही मिलता है चंदन।
दिन रात शिवलिंग पर चंदन लगाते रहते हो और हम साक्षात मांग रहे हैं तो दुनियादारी सिखाते हो। किसी झंडू ने हमारा सामान न चुरा लिया होता तो हम तुम्हारे घाट पर दिखते भी नहीं। नाश हो तुम्हारा।
आज सुबह ही सुबह बड़ा गोला ले लियो हो का? चलो भागो यहां से।
मैं काशी का आदिवासी और तू काशी का प्रवासी। कहता है भागो यहां से। एक दिन जब यही घुसेड़ूंगा ना तब पता चलेगा। Excuse me, excuse me, welcome to Kashi.
नमस्ते।
Photo with Lord Shiva.
Yeah, please.
Come. Wait. Photo with Lord Shiva hundred rupees. With Holy Ganga water two hundred rupees. Come.
क्या है गुरु, हमारा यहाँ कुछ हो नहीं रहा है।
हम्म
वो बिल्लू बम्बई जाके बच्चन के बाल काट रहा है और हम यहाँ ठेले वाले, किरानियों और पंडे पुरोहितों के, और वो भी सिर्फ सोमवार को जब अस्सी चौराहे के दूसरे हेयर कटिंग सैलून बंद होते हैं। हाँ गुरु, हमें अपने साथ लगा लीजिए।
अबे तुमसे कितनी बार कहें कि अपना बोरिया बिस्तर बांधो, जाकर घाट पर बैठो, विदेशियों से मेलजोल बढ़ाओ, उनकी जरूरतों को समझो, तबे ना कुछ होगा।
हाँ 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 गुरु,
अब घाट पर दाढ़ी मोछ बनवाने वाले की कमी है क्या?
हाँ वो तो है गुरु।
अरे तुम यहाँ बैठे हो, हम तुम्हें पप्पू की दुकान पे ढूंढ रहे थे गुरु। चलो एक एक चाय लड़ जाए।
हाँ चलो चलो।
कन्नी, हम एक कोठरी उठाना चाहते हैं, पर कोई ठीक सा किराया मिले तो।
हम्म स्वदेशी या विदेशी?
स्वदेशी बच्चा के चलना हो तो बेहतर है।
हम्म ठीक है, सोचते हैं, बाकी कमीशन डबल लेंगे।
अब फैलो मत, अस्सी पर एक तुम ही नहीं हो। देखो अपने हो इसलिए कह रहे हैं सिंगल देंगे।
पप्पू भैया, कन्नी गुरु के भरोसे हम घाट पर आकर बैठ तो गए, पर अब तुम ही सहारा हो।
तुम हमारा ध्यान रखो, हम तुम्हारा ध्यान रखेंगे, बाकी सब हम सिखा देंगे।
Hello, excuse me sir, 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 ma'am, boat ride, joy ride, massage sir, any service sir, Basant I am Masiya madam, ma'am, ah yes yes please.
No, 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 thank you. No, monsieur. Hashish मिलेगा?
संभल के रहना, ये मोहल्ला अस्सी है भोसड़ी के। यहाँ शंकराचार्य को भी चुनौती दे देते हैं साले।
जी भैया।
चौबे जी,
लहसुन प्याज मांस मछली तो नहीं खाते?
जी खाना तो दूर, हम तो छूते भी नहीं।
याद रखिए, इस मोहल्ले में मलेच्छों के लिए कोई जगह नहीं है।
दुबे, चौबे, उपाध्याय, तिवारी, बाहर निकलो और देखो धर्म का कैसे नाश हो रहा है। पहले ही कहा था कि मलेच्छों के लिए यहाँ कोई जगह नहीं, मत उठाओ अपनी कोठरियां किराए पर। अब देखो घुस आया ना कोई विधर्मी मोहल्ले में।
सुनिए जी,
धर्म के मामले में तुम चुप ही रहो जी। जाओ भीतर जाओ।
क्या बात है पांडे जी?
क्या बात है? बुलाओ मोहल्ले के सभी ब्राह्मणों को और पूछो कि जिस मोहल्ले में कोई ब्राह्मण लहसुन प्याज नहीं खाता वहां हड्डी कहां से आई?
हड्डी?
भैया, पांडे कोहराम मचा रहा है।
बाबा तुलसीदास जी रामचरित मानस लिखा, उसका अपमान कर रहे हैं ये साले। मरे जा रहे हो मांस मच्छी के बिना, तो कहीं और रहो।
कितनी बार तुमसे कहा कि हड्डियां दूर फेंक कर आया करो, पर तुम लोग सुनते ही नहीं हो।
किसका किराएदार है? बुलाओ सभी किराएदारों को।
ऐसे विधर्मी को बाहर निकालो। पाए लगी। कहाँ है हड्डी?
ओए लौंडे, रंग मत जमाओ। तुम चौबे के किराएदार हो ना?
हाँ पांडे जी।
यादव हो ना?
नहीं, ठाकुर हैं।
तब तो खूब मांस मछली खाते होगे।
अब मांस मछली खाने वाले को हम कोठरी कैसे दे देंगे पांडे जी?
तो फिर ये हड्डी कहां से आई?
आ,
ये मुर्गे की है या चूहे की?
ये चूहे की लग रही है तुमको।
आप मुर्गा खाते हैं क्या?
देखो कैसी बात कर रही है लौंडा।
हम खाते नहीं तो जानते भी नहीं क्या? ये सूखी लकड़ी की तरह एकदम चूहा है। ये चील गिद्ध बास कोवे न जाने कहाँ कहाँ से लाते हैं, खाकर यहाँ गिराते हैं। कई बार हमने ऐसी हड्डियाँ यहाँ वहाँ देखी हैं।
पांडे जी, चील कौवा उड़ाने के लिए मोहल्ले के किसी आदमी को बैठा दिया जाए तो सारा झंझट ही खत्म हो जाए।
बहुत बौद्धिक बुलवा मचा रहे हो। अब यहाँ चील कौवे को उड़ाने के लिए कौन बैठा रहेगा?
जो चील कौवों को इस मोहल्ले में हम घुसने ही ना दे तो? चलो फूटो यहां से।
चलो चलो।
जरूरी था लड़ना?
अब तुम मत शुरू हो जाओ।
क्यों ना शुरू हो? लड़े आप और गली मोहल्ले की पढ़ाइनों के ताने सुने हम। अरे शंकराचार्य हैं क्या आप? खुद चैन से जियो और दूसरों को चैन से जीने दो। खाने दो अगर कोई मांस मच्छी खाता है तो। मोहल्ले के ठाकुर नहीं खाते क्या?
पांडे जी घर पे हैं?
कोई गुमशुदा है?
जी।
लड़की है?
जी भाग गई है एक लड़के के साथ।
क्या नाम है लड़की का?
जी गंगा।
दस दिनों के भीतर लड़की वापस आ जाएगी। रोज संकट मोचन का दर्शन करें,
जी।
दक्षिणा कितनी पांडे जी?
जैसी जजमान की शक्ति। लो, जजमान दे गया है।
सिर्फ ग्यारह? मुंह खोल के मांग नहीं सकते थे क्या? क्या होता है आज के जमाने में ग्यारह रुपए में? भोसड़ी का दक्षिणा दे गया है कि दान? रिश्वत दे गया है क्या?
सावित्री, सावित्री, बहुत लोग पाप करवाता है।
हाँ, मैं लोभी, पापी, मूर्ख और न जाने क्या क्या हूँ। आपसे तो कुछ कहना ही बेकार है।
Banaras is city of yoga and bhoga, city of science of living and art of loving. Yogacharya and Bhogacharya, Tantrikacharya, Mauni Baba, One Minute Baba, Slate Baba, Riddle Baba and many types का Babas.
Can I meet a Baba?
Oh sure, Slate Baba, Baba Catherine, American, India को बहुत लाइक करती है। आज का इंडिया क्या है जानना चाहता।
Namaste.
आत्मविस्मृत भोसड़ी के सीधे सीधे कुछ नहीं लिख सकते थे। India is in coma, India is in memory loss, अपनी जड़ों से कटा हुआ। अच्छा, India is cut off from its roots, India is आत्मविस्मृत।
How does he see India a decade from now?
आज से दस साल के बाद का इंडिया कैसा होगा बाबा?
बाजार, market,
Free market, open market, what market?
मुफ्त बाजार, खुला बाजार, कैसा बाजार बाबा? हाँ, नारंगी, सेब, बेर, orange, apple, berries.
Cell phones, laptop, computers?
सोचेगा कम, बोलेगा ज्यादा। India, India will think less, speak more.
India, cut off from its roots, will speak more and think less with orange, apples, and berries.
एक बात कहें,
हम्म
पंचांग पत्री के सहारे कब तक जीवन कटेगा?
हमारे पिता परलोक सिधारते समय यही पतरा पोथी और घाट की छतरी हमें थमा गए थे। अब हम करें तो क्या करें?
पाठशाला के बाद विद्यार्थियों को संस्कृत पढ़ाइए।
कहां है संस्कृत पढ़ने वाले जिनका कोई भविष्य नहीं, आगे नाथ ना पीछे पगा। ऐसे चार छह दीनहीन ब्राह्मण बालकों को घेर घेर कर हम संस्कृत पढ़ा रहे हैं। मारवाड़ियों के दान और दया पर चल रही है हमारी पार्ट टाइम पाठशाला।
अस्सी पर कितने विदेशी संस्कृत पढ़ने आ रहे हैं?
कौन संस्कृत पढ़ रहा है? सब सारे चरस गांजा और बनारस में रुकने का बहाना ढूंढ रहे हैं। अस्सी यूनिवर्सिटी है क्या? और कौन संस्कृत पढ़ा रहा है? सब पैसे कमा रहे हैं, सब कोठरियों को किराए पर उठाने का चक्कर है। ये तो हम हल्ला किए हुए हैं, इसलिए ब्राह्मणों का मोहल्ला बचा हुआ है, वरना अस्सी के हर घर में पांडे गुरु होते और अंग्रेज चेला चेली।
तो सड़ने दीजिए बच्चों को पालिका की पाठशाला में।
किसने कहा तुमसे कि पालिका की पाठशाला में प्रतिभा नहीं होती? बड़े बड़े विद्वान और नेता पालिका की पाठशाला में पढ़े हैं।
आपसे तो कुछ कहना ही बेकार है।
अरे काहे की है है और काहे की खटखट, साथ तो जाना नहीं कुछ। जरा बाहर देखो, मरे जा रहे हैं चौबीसों घंटे, सारा कुछ जुटाए जा रहे हैं, फिर भी चेहरे पे खुशी नहीं। ये नहीं है तो वो नहीं है, इससे साड़ी तो उससे फ्रॉक, इसे फीस तो उसे टिफिन, इसे टॉनिक तो उसे दवा। कुछ करो तब भी, ना करो तब भी ये दुनिया चल रही है और चलती रहेगी। शोभावा मरत्यस्य यदन्तकैतत्।
सर्वेन्द्रियाणाम जरयन्ति तेजः। नचिकेता ने यम से कहा, हे यमराज, ये भोग कल रहेंगे या नहीं इसका भरोसा नहीं। भोग मनुष्य को कमजोर करते हैं, इसलिए ये घोड़े, ये नाच, ये गान तुम अपने पास ही रहने दो। कहां मर रहे थे? आज भी लेट?
गुरुदेव, एक जगह तेरही की पूड़ी खाने गए थे।
देखो, एक बात जान लो, रोज रोज ना मुंडन होगा, ना चटावड़, ना तीज, ना तेरही। इसलिए अपने पर भरोसा रखो। थोड़ा संस्कृत पर लिख लोगे तो आत्मज्ञान पा सकोगे, वरना एक पाव आटा, दो आलू, सवा पांच रुपए के सीधे के लिए जजमान को ढूंढते रहना। ना साले रोज रोज ग्रह नक्षत्र खराब होंगे, ना रोज रोज जजमान आएंगे। नचिकेता से ही कुछ सीख लो। यमराज घोड़ा, हाथी, सोना, सुंदर सुंदर स्त्रियां दे रहा है, पर वो कहता है कि मुझे ज्ञान दो। कहता है न वित्तेन तरपणियो मनुष्य, मनुष्य के धन की प्यास कभी नहीं बुझती। और एक तुम हो कि तेरही के भोज और दक्षिणा के लिए मरे जा रहे हो।
Hmm. So, this is your first picnic to Banaras?
No, actually, second.
Oh, finding peace here.
Yeah.
Moksha. Hmm?
Mm, no, actually, finding a place here.
American Devi घाट पर रहना चाहती है।
तो ये कौन मुश्किल काम है गुरु?
भोसड़ी के, इतना आसान होता तो हम ही नहीं कर लिए होते। जरा पता करो कोई बामन ठाकुर भूमियार अपनी कोठरी उठाना चाहता है क्या? कमीशन में तुम्हारा भी हिस्सा रहेगा।
अस्सी भदैनी में कोई ऐसी गली है क्या जहां कूड़ा, कुत्ते और किराएदार ना हो? पंचांग और किराएदार ही तो पंडों का सहारा है। पर जब तक चूतड़ ना हिलाओगे यहां बैठे बैठे कैसे पता करोगे?
किराएदारों की कौन कमी है यहाँ, मारे मारे फिर रहे गली गली, और किराया बस इतना कि समझो मुफ्त में। और महीना हुआ नहीं कि किचकिच शुरू। बिजली का बिल हो तो किचकिच, पानी ना मिले तो किचकिच, खाली करने को कहो तो किचकिच। और ऐसे में अगर किराएदार होशियार हुआ तो गई कोठरिया हाथ से, फिर लड़ते रहिए सारी जिंदगी मुकदमा।
पर हम स्वदेशी नहीं विदेशी किराएदार के लिए पूछ रहे हैं।
विदेशी?
पर पूरी बाबन है, बनारस पर काम कर रही है, उठानी है तो बताएं।
पागल भयो क्या? हम किसी विधर्मी को कोठरी कैसे दे दें?
कोठरी तो है हमारे पास, पर उठाएं कैसे?
तुम धर्मनाथ पड़वा को नहीं जानते का? कानी उंगली पराश उठाए घूमते हैं, कोई अंग्रेज घर में घुसा नहीं बलवा कर देंगे एकदम। संस्कृति के रक्षकों को बुला लेंगे, फिर कोई धरना दे के बैठ जाएगा, कोई गले में पत्थर बांध के गंगा जी में डूबने की धमकी देगा।
हाँ तो आप पांडे जी से आशीर्वाद ले लीजिए। मांगने पर भोलेनाथ क्या क्या नहीं देते, पांडे जी आशीर्वाद नहीं देंगे क्या?
अरे वो बड़ा हरामी है साला।
ना सुप्तस्य सिंहस्य मुखे प्रविशन्ति मृगाः, सोए हुए शेर के मुंह में हिरन नहीं घुसता, उसे शिकार करना पड़ता है। उपाध्याय जी, प्रयत्न करने से ही कार्य सिद्ध होता है।
हाँ हाँ।
<laughs>
क्यों रहने दे हम विदेशियों को अस्सी पर?
अब देखिए
क्योंकि अस्सी की हर गली सीधे घाट पर, और घाट पर हर मकान की खिड़की सीधी गंगा की ओर खुलती है। घर से बाहर कदम रखो तो गंगा, खिड़की से झांको तो गंगा। यही विदेशियों की आंख की पुतली है। और आप उन्हें यह सुख इसलिए देंगे क्योंकि वे आपको किराया देंगे पर डे के हिसाब से।
पांडे जी, अस्सी पर वे संस्कृत और हिंदी भी तो पढ़ रहे हैं ना,
जानता हूं वे क्या पढ़ रहे हैं, पढ़ें और जाएं,
पर अस्सी के मल्लाह, खटीक और दूसरी जातियां तो उन्हें अपने घरों में रख रही हैं।
रखें उनकी मर्जी। उपाध्याय जी, आप भी जानते हैं जब से ये विदेशी यहां आए हैं घाटों पर क्या हो रहा है, और आप चाहते हैं कि जो घाटों पर, होटलों में, लॉजों में हो रहा है वही अब अस्सी के ब्राह्मणों के घरों में भी हो।
अरे तो हम कौन सा नशेड़ी गंजेड़ियों को उठा के कोठरी दे रहे हैं?
कल तक जो बिना गंगा स्नान किए आपके आंगन में घुसने नहीं पाते थे, वे आज बिना नहाए धोए आपके सामने बैठे पड़ रहे हैं। कल आपके चूल्हा चौकी में घुसेंगे, आपके बेटे बेटियों से मेल जोल बढ़ाएंगे, आंख मटक्का करेंगे, उन्हें घाट पर घुमाएंगे, ना जाने कहां कहां की सैर करवाएंगे, आपको छूतिया बनाएंगे। तब आप क्या करेंगे? तीन महीने में हिंदी और छह महीने में संस्कृत। तब तो हिंदी और संस्कृत को अंतरराष्ट्रीय भाषा होना चाहिए था। लोग कहते हैं कि अस्सी पर हम बलवा मचाए रहते हैं। भोसड़ी के धर्म भ्रष्ट करो तुम और चुप रहे हम। खबरदार जो किसी अंग्रेज अंग्रेजन को किराएदार रखा।
पाला के पांडे जी, बाबा भोलेनाथ से अपने भक्तों का दुख देखा नहीं जा रहा है। देखिए कैसे विदेशी जजमान भेज रहे हैं, चकाचक।
काम की बात करो।
एक जजमान शरण चाहती है।
पिछली बार कितने दिन जेल की हवा काट कर आए थे?
जेल? अब वो तो पुलिस हमें गलतफहमी में उठा लेगी थी।
शरण्य
चरस गांजे के साथ कौन पकड़ा गया था?
एक अबला अंग्रेजन थी महाराज, जो जो चरस गांजा हम अपने हाथ में न लेते तो एक अबला थी जेल चली जाती।
सर्वार्थ साधिके शरण्य त्र्यंबके गौरी नारायणी
सो हम लोगों ने हाथ बढ़ा दिया नारी रक्षा के लिए।
अब किसका कल्याण करना है?
एक अमेरिकन देवी है अपने कन्नी गुरु का।
किसका शिकार है? अरे गुरु होगा तुम्हारे लिए भोसड़ी के। जो किसी अंग्रेज को अस्सी की राह भी दिखाई तो टांगे तुड़वा दूंगा। अस्सी में रहना है कि नहीं?
जी।
भाग यहां से।
मना कर दिया था हमने हरामी को, पर नौवा का साहस तो देखिए, वर्ण संकर है साला।
साबुन भी नहीं लगाता ससुरा, पानी लगाकर दाढ़ी बनाता है खुद ही, ना खुद कमाएगा और ना कमाने देगा।
अबे बनकर अपना पांडे पुराण, अब जो कुछ करना हमें करना है। पालकी गुरु, आ, क्या बात है पांडे जी, आज आप आशीर्वाद नहीं दे रहे हैं?
क्यों, मल्लाहों खटिकों के साथ विश्व कल्याण का धंधा बंद कर दिया है क्या?
अब हमारी भी मजबूरी समझिए पांडे जी, अब अमेरिकन देवी अस्सी पर नहीं रहेगी तो बनारस को क्या समझेगी। और
एक बात कान खोलकर सुन लो कन्नी, गंगा हमारे लिए रिवर नहीं मैया है। हम घाट को पिकनिक स्पॉट और गंगा को स्विमिंग पूल नहीं होने देंगे। अमेरिकन देवी को बनारस में जहां रहना है रहे, अस्सी के किसी ब्राह्मण घर में वो नहीं रहने पाएंगी।
पालागी
का कन्नी, क्या पेंच लड़ा रहे थे?
भोसड़ी के कहेंगे वसुधैव कुटुंबकम, लेकिन किसी विदेशी को अपने गली मोहल्ले में पैर धरने नहीं देंगे। अब भला सोचिए, अतिथि दुनिया के कोने कोने से यहां आ रहे हैं, हॉलैंड से, फ्रांस से, जर्मनी, जापान से। किसी को तबला सीखना है, किसी को पखावज सीखना है, किसी को सितार सीखना है, तो किसी को ध्रुपद। कोई संस्कृत सीखना चाहता है, कोई हिंदी सीखना चाहता है। अब ये सभी आएंगे तो कहीं ना कहीं रहेंगे ना आए। अब इनकी मदद के लिए आगे ना आए तो लूट लिए सब साले पंडे, मल्ला, रिक्शा वाले, गाइड, होटल वाले सभी। और जब हम मदद करते हैं तो ये चूतिए हमें कहते हैं कि हम विश्व कल्याण का धंधा कर रहे हैं। प्राणी प्राणी में भेद करेंगे, लेकिन कहेंगे कि प्राणियों में सद्भावना हो।
कन्नी गुरु, आपने मुल्क मुल्क के अंग्रेज अंग्रेज इनका नाम लिया, पर ये अमेरिका और इंग्लैंड को छोड़ दिया।
अरे नाम मतलब भोसड़ी वाला का, वो तो बड़े हरामी है। वो जब भी यहाँ आते हैं क्लार्क्स दी ताज दी पेरिस में रुकते हैं, दो चार दिन गाड़ी में घूमते हैं, हवाई अड्डे से साले लौट जाते हैं। सब दिल्ली से अपना फिटपाट करके आते हैं भोसड़ी के। वो क्या जाने बनारस। अरे राम राम।
और जो अंग्रेज अंग्रेजिन घाट पर गंजी कुर्ता लुंगी में यहां वहां घूम रहे हैं, फुटपाथ पर चाय पी रहे हैं, वे कौन हैं?
मनी और मशीन से उकताए हुए भागे हुए लोग।
जो बेकारी भत्ते के एक हजार डॉलर के मनी ऑर्डर का इंतजार करते हैं, वे मनी और मशीन से भागे हुए लोग हैं। देखिए तुमने अस्सी घाट पर घूमने वाले अंग्रेज अंग्रेजनों की उम्र तीस पैंतीस। Indian culture, Indian music, Indian dance, Indian देवी देवता, तंत्र मंत्र साधना योग, सब इनके शौक भी हैं और मजबूरी भी।
अस्सी पर रहने वालों के लिए सौ डॉलर कम नहीं होते महीने के। जैसे चाहे रह लो, जहां चाहो खा लो, जहां चाहो सो जाओ। हजार डॉलर का मतलब यहां पर अमीर, पर उनके यहां क्या इतने में सम्मान के साथ जीना मुमकिन है वहां? लेकिन यहां उनकी सेवा हो रही है, सम्मान हो रहा है, सिर्फ इसलिए कि वे आपको पैसा दे रहे हैं, डॉलर दे रहे हैं। अस्सी पर रहने वाले अंग्रेज अपने घर, समाज, देश का उसी तरह कचरा हैं जिस तरह हमारे समाज में गरीब।
ए गया गुरु, जान ले लो, जहान ले लो, धर्म ले लो, ईमान ले लो, दुकान ले लो, मकान ले लो, पर चाटो मत।
हम्म
हमने तो पहले ही कहा था, जहां हर घर में शिव जी का मंदिर है वहां अंग्रेज को कौन घुसने देगा। पर आप चाह रहे थे कि बावनों का ही कल्याण हो।
अबे तुम्हारी कोठरी है क्या? कूड़ा। और विदेशियों के आने से मलाई कौन काट रहा है? तुम लोग। हम तो चाह रहे हैं कि किसी एक अंग्रेज को बाभन ठाकुर के घर में घुसा दें तो फिर रास्ता आसान।
अरे कन्नी गुरु की बात रख लो यार, दे दो एक कोठरी।
देंगे, पर रेट हर दिन का लगेगा।
क्या?
पेइंग गेस्ट मंजूर है तो एक कोठरी खाली कर देंगे।
Simple living, high thinking, message of Vedas हैं?
Hmm. Yeah.
रख दे रहे। Attach toilet. Hello hello,
Hmm, it's nice.
happy?
Yeah.
लो गिन लो,
कमीशन तो ठीक है, कैथरीन को स्टूडेंट वीजा कैसे मिलेगा?
वो आप हम पर छोड़ दो गुरु। हिंदी के एक प्रोफेसर की हम दाढ़ी बनाते हैं तीन दिन में एक बार, उसी को हम चापते हैं।
नहीं तो फर्जी शादी करवा देंगे किसी बेरोजगार बनारसी से।
हम्म
राष्ट्रभाषा के विकास में बहुत योगदान दे रहे हो।
निज भाषा की उन्नति अहे सब उन्नति को मूल, हम तो यही सीखे हैं गुरुदेव। जब अंग्रेजन राष्ट्रभाषा को नहीं जानेगी तो भारत को कैसे जानेगी?
अब यही होना है, अंग्रेज हिंदी पढ़ेंगे और हिंदुस्तानी अंग्रेजी। दो साल पढ़ने की तैयारी हो तो उसे यूनिवर्सिटी ले आओ, डिप्लोमा में एडमिशन करवा देंगे, पर उसे हिंदी ही पढ़ने देना, दूसरा कुछ ना पढ़ा देना।
<laughs> नहीं गुरुदेव।
कैसी है तुम्हारी पेइंग गेस्ट रामदेई?
का बताई बहनी, वो भोसड़ी की मजा ले रही है और हम सजा भुगत रहे हैं। नौकरानी बना के रख दिया हमें। कभी ई लाओ, कभी ऊ लाओ, कभी ई खिलाओ, कभी ऊ पिलाओ, जैसे ये घर नहीं होटल है होटल। और लगी रहती हो नौवा के पीछे पीछे।
जब देखो उसको उसमें घुसा रहता है।
अरे तो अपने पति से कहो।
अरे दोनों एक साथ हकते मूतते हैं, तीनों साथ साथ चरस गांजा करते हैं।
है रामदेव, तुम्हारे वो लंगोट के तो पक्के हैं ना?
अब लंगोट के पक्का होने से क्या होता है, जब कोई खुद ही अपना लहंगा उठाए जहां तहां घूमती फिरे। हाँ। कई बार देखा हमने, वो लहंगा उठाए लेटी रहती है और कहती है यहाँ बहुत गर्मी है।
कहाँ? बनारस में?
अरे दोनों टांगों के बीच में, और कहाँ?
मरी। संभल के रहना बहना, अंग्रेजन बड़ी वो होती है।
थोड़े देंगे। हाँ।
Water?
Oh, thank you.
तुम लोग गांव गांव गली गली से ईंटा भेजकर अयोध्या में मंदिर बनवाओगे।
भव्य विराट।
ईंटा का बना हुआ एक भी भव्य मंदिर दिखा दो। क्यों पांडे जी?
मंदिर श्रद्धा से बनता है गया सिंह जी।
वो तो हम देख ही रहे हैं। पहले राम को पूछता कौन था सिंघल और आडवाणी के सिवा? कितने मंदिर हैं यहां राम जानकी के? रामनवमी के अलावा और कहां है राम? <laughs> देश रसातल में जाता है चला जाए, मगर आप अयोध्या जाएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे।
तो कहां जाएं? मंदिर कहां बनाएं? रोम या इटली?
अरे छोड़िए, देश कभी आपके एजेंडे पे था ही नहीं। आपका एजेंडा है राष्ट्रीय स्वाभिमान और गो संरक्षण। चुनावी मुद्दा ढूंढ रहे हैं आप लोग।
तो वकील साहब फिर आप ही बताइए कि मंदिर जन्म स्थान पर नहीं बनेगा तो कहां बनेगा?
कोई प्रमाण पत्र है आपके पास कि रामलला वहीं जन्म लिए थे जहां मंदिर बनाना चाहते हैं आप?
क्यों राधेश्याम?
कौन देगा प्रमाण पत्र? आप?
इतिहास को कटघरे में खड़ा कर सकेंगे आप श्रीवास्तव जी? आप तो वकील हैं, सच से सफाई मांगने की आदत है आपको। कितनी बार सच को कटघरे में खड़ा करेंगे आप?
तो जो आप कहें उसे ही सच मान लें, क्यों पाड़े जी?
नहीं, पर जो आप कहें उसे हम मान लें।
अरे अदालत की भी कहां मानने वाले हैं आप लोग।
आस्था का फैसला अदालत कैसे करेगी भाई?
देखिए देखिए, ये है इनका चरित्र, राष्ट्रीय चरित्र। देश का कबाड़ा हो जाए लेकिन ये लोग नहीं मानेंगे। अरे श्री राम घर में कलह ना हो इसके लिए अयोध्या छोड़ दिए थे, लेकिन ये जन्मस्थान नहीं छोड़ेंगे।
अरे कैसे छोड़ दें? प्रभु श्री राम ही तो कहे हैं, जन्मी जन्म भूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी।
समझे वकील साहब, जन्मभूमि स्वर्ग से भी महान है।
हम्म, जय श्री
जय श्री राम।
जय राधे श्याम।
राम।
बहना, शिला पूजन का प्रसाद लोगी? नका, तू भीतर है क्या? क्या हो रहा है बे?
आ, आ, योग सिखा रहे थे।
अंग्रेजन को कामसूत्र सिखाते हो भोसड़ी के? अब हम सिखाएंगे तुम्हें कामसूत्र।
फौजी, जग्गू को पता चला तो वो हमें मार देगा, अंग्रेजन भी जीने नहीं देगी।
उन्हें पता चलने देंगे तब ना, और जो हमारी ना मानी तो हम तुम्हें जीने देंगे क्या?
फौजी, फौजी बात।
Hey, क्या हो रहा है?
अरे कॉलेज का रोज का बवाल है, चलता रहता है।
ब्राह्मणों पे बुरा ग्रह आया है भाई। काशीरामुआ तो पीछे पड़ा ही हुआ है, मुलायमा और ललुआ भी घास नहीं डाल रहे हैं। और जब भोसड़ी का विपिया हर जगह से लतियाया और दुरदुराया जा रहा था तो इसी अस्सी भदैनी ने उसका तिलक किया था और कहा, राजर्षि राजा नहीं फकीर हैं, देश की तकदीर हैं। और जब ससुरा दिल्ली पहुंच गया तो हमारे ही उसमें डंडा कर दिया।
पी एम मंडल आयोग में फंस गया और सी एम बाबरी मस्जिद में और डी एम, इन दोनों की व्यवस्था में देश भोसड़ी के जहां का तहां है।
अरे देश जहां का तहां कहां है वकील साहब, मोहल्ले वालों को दाल खाए दो महीने हो गए हैं। गेहूं और कोयला एक ही भाव बिक रहा है, ढाई रुपए किलो। अब चाहे कोयला खा लो चाहे गेहूं खा लो।
देश अब वामपंथी पार्टियों की ओर देख रहा है, देखिए वे क्या करते हैं।
वे क्या करेंगे? अरे कम्युनिस्ट पार्टियों और डोम में कोई फर्क है क्या? जैसे डोम मसान पर लकड़ी वगैरह जुटाकर मुर्दे का इंतजार करता है, उसी तरह ये कम्युनिस्ट पार्टी वाले ये भी टकटकी लगा के बैठे रहते हैं कि कब सरकार गिरे और कब ये मलाई काटे।
वकील साहब, रजवा की नैया तो डूब गई, पर जो श्री चंद्रशेखर पी एम बन गए तो बाटी चोखा राष्ट्रीय भोजन, खो खो राष्ट्रीय खेल, सुरहाताल राष्ट्रीय कार्यालय और भोसड़ी पी एम ऑफिस होगा।
ठाकुर बुद्धि यादव बल,
झंडू हो गया जनता दल,
अस्सी के आदिवासी करो कार सेवा की तैयारी।
जय श्री राम,
जय श्री राम।
ये क्या हो रहा है पांडे जी? शहर बनारस अब हर हर महादेव की जगह जय श्री राम से गूंज रहा है।
शहर बनारस ही क्यों, पूरा देश जय श्री राम की पुकार से गूंज रहा है और गूंजना भी चाहिए। आप भी अयोध्या चलने की तैयारी कर लें। राधे श्याम कार सेवकों को अयोध्या भेजने की व्यवस्था में जुटे हैं।
लगता है राम का अयोध्या में रहना राम के भाग्य में लिखा ही नहीं है।
क्या मतलब है तुम्हारा?
अब पहले घर वाले राम को अयोध्या से बाहर किए थे, अब उनकी प्रजा उन्हें बाहर करने की तैयारी कर रही है।
तुम नया रामचरित्र लिख रहे हो क्या? प्रजा कब राम को बाहर भेजी?
अरे एक वॉशरमैन के कहे राम जी सीता मैया को अयोध्या के बाहर भेज दिए थे, तो क्या राम खुद ही अयोध्या में रह गए थे? मंदिर मस्जिद की लड़ाई राम को फिर से वनवास देगी। अरे और तो और, जिनके हृदय में केवल श्री राम बसते थे, ऐसे तुलसीदास को ये राम भक्ति अयोध्या के बाहर किए थे। अरे पांडे जी, आप तो इतिहास जानते हैं ना।
हमें बोधक दे रहे हो भोसड़ी के? ना जाना है मत जाओ, कौन बलजबरी कर रहा है? पर राम कहाँ रहते हैं, उन्हें कहाँ रहना चाहिए, वो हमें ना सिखाओ।
सुनिए महाराज।
बोल बच्चा।
यहाँ क्या उखाड़ रहे हो? अयोध्या जी क्यों नहीं चले जाते? देखो, अगर रास्ते में पकड़े गए तो बढ़िया बढ़िया पूड़ी कचौड़ी मिठाई मोहन भोग मिलेगा। और अगर कहीं राधेश्याम की सरकार आ गई तो जैसे स्वतंत्रता सेनानी को पेंशन मिलती है वैसी ही पेंशन भी मिलेगी। और कहीं लाठी गोली खा के टैं बोल गए तो सरा कहीं गया नहीं है। भोसड़ी के इस अस्सी पर दांत निपोरे गली गली घूम रहे हो, विश्वास ना हो तो पूछो राधेश्याम से। क्यों राधेश्याम?
हर हर महादेव।
क्या तुम भी।
हम परसों कार सेवकों का एक जत्था लिए अयोध्या जा रहे हैं। दस बारह लोगों के लिए पूरी सब्जी बना देना।
यहाँ दान दक्षिणा सीधा आटा चावल पे जी रहे हैं और आप भंडारा खोल रहे हैं। अरे क्यों जाना है अयोध्या? घर बैठिए, राम का नाम लीजिए, बनाए जिसे मंदिर बनाना है।
पागल भाई हो क्या? जब देश के कोने कोने से लोग कार सेवा के लिए जा रहे हैं तो हम घर कैसे बैठे रहें? हो सकता है गिरफ्तारी भी देनी पड़े।
गोली गंडासा भी चल सकता है। कर दीजिए हमें विधवा और बच्चों को अनाथ। खुद तो रंडवे थे ही।
क्या अनाप शनाप बोले जा रही हो?
अरे तिवारी नहीं जा रहे, उपाध्याय नहीं जा रहे, अस्सी के और भी लोग नहीं जा रहे, आप जरूर जाएंगे। कार सेवा का इतना ही शौक है तो घर घर जाइए, बढ़िया से राम कथा कहिए, घर घर में राम बिठाइए। कौन रोकता है? आंदोलन तो तब होगा ना।
हम तुमसे बहस नहीं करना चाहते। और एक बात कान खोलकर सुन लो हमारी, ये हमारे लिए आस्था का प्रश्न है, राष्ट्रीय स्वाभिमान का प्रश्न है, और उससे हम कोई समझौता नहीं कर सकते।
कुछ करिए महाराज, नशा बढ़ रहा है।
भांग से ज्यादा धर्मनिरपेक्षता का नशा है, जल्दी नहीं उतरेगा।
अयोध्या से क्या लाएं तुम्हारे लिए?
सबको अभय देती हुई राम और जानकी की तस्वीर। सादर से प्रसाद सिर धरियो, बोली गौरी हर्षो हिय भरियो। सुनसी सत्य असीस हमारी, पूजी मन कामना तुम्हारी। नारद बचन सदा सुचि साचा, सोबरु मिली जाहि मनु राचा। मनु जाहि राचे मिलहि सोबरु सहज सुंदर सागर। करुणा निधान सुजान सील सनेहु जानत आरु। एहि भांति गौरी असीस सुन सिय सहित हर्षि तुलसी भवानी।
फिर होना क्या था, सरयू खून से लाल हो उठी, पर मस्जिद पर भगवा लहराया।
चारों ओर लाठियां और गोलियां चल रही थी। पांडे जी सीना तान कर आगे बढ़ रहे थे, पर भोसड़ी वाले ने पैर पर गोली मार दी।
ओहो, साले का निशाना ठीक नहीं लगा।
अरे यार हद है।
अरे निशाना ठीक कैसे लगता, अभी तो अस्सी की छाती पर इनका मूंग डलना बाकी है।
<laughs>
महादेव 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 महादेव।
गोली लगी है पैर में, ये नहीं कि पहले घर जाइए, घर में कोई राह देखता होगा। पप्पू की दुकान पे पहले जाएंगे, माला जरूर पहनेंगे।
अब बस भी करो, हम तो सीधे घर आ रहे थे, उन लोगों ने हमें वहां रोक लिया। अब हम।
अरे कौन नहीं चाहता कि गली मोहल्ले में क्रांतिकारी हो, लेकिन सब पड़ोसी के घर में चाहते हैं, अपने घर में नहीं। सोचिए, गोली कहीं और लग गई होती तो।
ससुरा अब चैन से जीने ना देगा ये।
पांडे जी भीतर आ जाएं।
लो।
ओम नमः शिवाय। सवित्रा बहनी, अरे सवित्रा बहनी, तुमने सुना कि नहीं?
क्या?
अरे वो भोसड़ी के भाग गई।
कौन?
अरे वो कथरीन बड़ी चालबाज निकली, खुद भागी तो भागी, साथ में वो नौवा नेकरमुआ को भी ले भागी।
भला हो उसका जो तुम्हारे जगुआ को नहीं ले भागी।
हाँ
है, लेकिन भागी कैसे?
नेकवा से ब्याह करके। हाँ, दस साल बड़ी थी नेकवा से।
अच्छा, बड़ा हिसाब किताब रखती थी तुम नेकराम का, है?
कहाँ बहन तुम भी ना, हम कहाँ रखती थी। अरे वो तो अखबार में छपा है, हरामी को हमारी पेंगेस पे डाका डालना था।
अब तुम क्यों मातम कर रहे हो भोसड़ी के, हैं? तुम्हारा कौन मर गया? अबे एक ढूंढोगे चार मिल जाएंगे, तो चार दिन में ढूंढ देंगे तुम्हें पेइंग गेस्ट, पर तुम उसे बनारस ना दिखाने लगना बस। पर ये दोनों भोसड़ी के गए कहां?
गंगा जल हाथ में लीजिए यजमान। ओम केशवाय नमः।
महाराज वो मिनरल वाटर से काम नहीं चलेगा का?
मिनरल वाटर चाहिए तो कहीं और जाओ भोसड़ी के। गंगा में हमारा विश्वास अब भी अटल है।
पांडे जी, ये बताइए, ये देश कब तक राम भरोसे चलता रहेगा?
जब तक राम के भरोसे है तब तक ही ठीक चलेगा।
ये लेडी फिंगर कैसे दिया?
चार रुपया पाव।
आ, और ये कालीफ्लावर?
तीन रुपया पाव।
और वो ब्रिंजल?
बैगन दिया तीन रुपये पाव।
आ, तीनों आधा आधा किलो तोल दो।
ठीक है, इसको दो पहले।
अच्छा, और ऐसा करो आधा किलो टमाटो भी दे दो।
हाँ।
है? टोटल अच्छा,
बीस रुपया। आपको क्या दूं सावित्री बहन?
आधा किलो लौकी।
और कुछ?
बस।
आजकल किस पार्टी में हो?
आपकी बारी अटल बिहारी।
अरे पर मंदिर मस्जिद मुद्दे पर तुम तो राधेश्याम के कान चबा गए थे।
डॉक्टर साहब, देश जब संकट की घड़ी में हो तो इससे उसमें या उससे इसमें आ जा सकने की गुंजाइश होनी चाहिए। ये गुंजाइश ही तो लोकतंत्र की ताकत है। चलिए अगर चाय लड़ जाए।
चलिए।
हंस लो हंस लो, बाकी पांच साल तो रोना ही है।
हाँ, तुम्हारी सरकार बन गई तो ये तो होना ही है। तुम लोग पहले थूकते हो और फिर चाटते हो और समझते हो कि देश है चूतिया। कल तक बोलते थे कि काशी और मथुरा हमारे एजेंडे में नहीं है, आज कहते हैं कि अयोध्या में राम मंदिर बनाएंगे। कल को कहेंगे कि कोर्ट कचहरी किसी चीज को नहीं मानते हम। साले कोई दीन ईमान है तुम्हारा?
सलाम मियाँ।
सलाम सलाम।
सब खैरियत तो है?
हाँ जी।
बैठो। और सुनाओ, क्या हाल चाल है?
हाल तो आप देख ही रहे हैं।
कहीं ऐसा तो नहीं है कि ग्राहक ही आने बंद हो गए हों?
क्यों, ग्राहक क्यों बंद हो जाएंगे?
अरे इस मोहल्ले का कोई ठिकाना है? राम जन्मभूमि और शिला पूजन का तमाशा तो देखा ही है तुमने।
कैसी बात कर रहे हैं साहब आप? पचास साल से अस्सी पर हमारी दुकान है, आज तक ना कभी चोरी हुई ना लूटपाट, गाली तक नहीं दी किसी ने हमें।
झूठ बोलते हैं आप। जब भी दंगा होता है तुम्हारी दुकान बंद हो जाती है, हमने खुद देखा है।
वो अलग बात है, वो मोहल्ले के कारण से नहीं, किसी दूसरे कारण से।
खैर छोड़ो ये सब। अच्छा एक बात बताओ, इस बार वोट किसे देने का विचार है?
आप ही बताइए किसे दें?
अरे इसमें बताने की क्या बात है, इस बार पूरा चुनाव ही सेक्युलर पर हो रहा है।
सेकुलर यानी मुस्लिम वोट?
ना, सेक्युलर यानी मुसलमानों के हित पर,
ईसाइयों के हित पर,
हिंदू सांप्रदायिकता के विरुद्ध।
मुस्लिम वोट बैंक के अलावा सेकुलर का कोई अर्थ है?
और पिछले पचास साल से आप जो ये हिंदू कार्ड भिड़ाए हुए हैं उसका क्या अर्थ है?
बुरा मत मानिएगा साहब, मेरी सारी जिंदगी इसी मोहल्ले में बीती है। इसी मोहल्ले के बच्चों के साथ मैं खेला, बड़ा हुआ। यहाँ सभी लोग जानते भी हैं मुझे। रोजी रोटी भी उन्हीं से चलती है, पूरा परिवार चलता है। मैं उनसे अलग नहीं हूँ। मैं वोट उसे ही दूंगा जिसे मोहल्ला देना चाहता है, लेकिन मैं वोट दे भी दूं तब भी कोई विश्वास नहीं करेगा। बस तकलीफ इसी से होती है। अच्छा मियाँ, चलता हूँ, खुदा हाफिज।
खुदा हाफिज।
चलो मियाँ।
सुन रहे हो राधेश्याम पड़वा? ये ये है छह दिसंबर की देन। जो मुसलमान नहीं थे या जिन्हें अपने मुसलमान होने का एहसास तक नहीं था, वे भी मुसलमान हो गए रातों रात। मामूली से मामूली टुटही मस्जिद में भी लाउडस्पीकर लग गया। जिस मस्जिद में कभी नमाज नहीं पढ़ी गई, उससे भी भोर और रात में अजान सुनाई पड़ने लगी। जो नमाज में नियमित नहीं थे वे भी नियमित हो गए। इस पूरे इलाके में हिंदू से मुसलमान हुए लोगों की कितनी बड़ी तादाद है, वो ये भी जानते हैं कि हम सब एक ही घराने और एक ही परिवार से ताल्लुक रखते हैं। एक जमाने से वे भूमिहारों और ठाकुरों के यहां बिना किसी भेदभाव के आते जाते थे। तीज त्योहार साथ साथ मनाते थे, एक ही खटिया मछिया पर बैठते थे, कभी फर्क नहीं मालूम पड़ता था दोनों के बीच। लेकिन चीजें बदल गई राधेश्याम पड़वा, उस घटना के बाद चीजें बदल गई। है कोई जवाब तुम्हारे पास? है?
अरे तुम लोग सुनो तब ना, हम लोग कहें सामाजिक समरसता और तुम लोग चिल्लाने लगते हो सांप्रदायिकता सांप्रदायिकता। अरे अर्थी को उठाए चल रहे लोग राम राम भी कहें तो तुम्हें सांप्रदायिकता ही सुनाई पड़ती है, तो हम क्या करें?
हर हर महादेव।
हर हर महादेव।
जगुआ मल्ला को ही देखो, गोबर थी उसकी कोठरी, उधर ताकते हुए भी घिन आती थी, और अब देखो कितने साफ सुथरे। और बच्चे मोहल्ले में हैं किसी बामन के ऐसे बच्चे? तरह तरह के बढ़िया डिजाइन वाले पैंट शर्ट पहनते हैं। पहले रात दिन गली में लड़ाई झगड़ा और चिल्लपाव मचाए रहते थे, अब तो पढ़ते लिखते भी दिखाई देते हैं। कलकुटिया लिए जोड़ घटा रहे हैं, रंगीन टीवी देख रहे हैं। और उनकी औरतें और बेटियां इतनी गंदी कि क्या आती थी, और अब देखो दरवाजे के बाहर बैठी वो ट्रांजिस्टर सुन रही हैं। अंग्रेजनों की मैक्सी पहने सूप में चावल भी नहीं है।
तो हम क्या करें? किसी अंग्रेज अंग्रेजन को रख लें क्या?
अरे घर में रखने को कौन कह रहा है जी? अंग्रेजों को संस्कृत ना पढ़ाना हो तो मत पढ़ाइए, कथा तो कह सकते हैं। कीर्तन करिए, प्रवचन करिए, सत्यनारायण की कथा बांचिए, भागवत पढ़िए, दो पैसे कमाने का कोई रास्ता तो ढूंढिए।
सावित्री, न वित्तेन तरपणीयो मनुष्य। मनुष्य के धन की प्यास कभी नहीं बुझती। तेल बनाने वाले, बिजली बेचने वाले अब सब्जी बेच रहे हैं, पानी बेच रहे हैं, पर उनकी प्यास नहीं बुझ रही। पूरी दुनिया की दौलत भी मिल जाए तब भी आदमी कहता है, और थोड़े दिनों में साफ हवा भी डिब्बों में बंद करके बेचेंगे भोसड़ी वाले।
बेटी का ब्याह बिना पैसे के हो जाएगा, कभी सोचा है इस बारे में?
आइए वकील साहब, बैठिए विपक्ष में।
अरे कब तक? चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात। <laughs> क्यों कॉमरेड?
खंडर भाई लाल सलाम, आप भी बैठिए श्रीवास्तव जी के साथ।
हम न विपक्ष में बैठेंगे न यहाँ पप्पू की दुकान में। ये साला चुड़क्को, भंगेड़ी और भाजपाइयों का अड्डा हो गया।
अरे कॉमरेड सुनो तो यार।
खंडहर बच गए हैं, पर तेवर देखिए, सौ करोड़ की आबादी में पांच झटकुल्ली सी पी आई वाले, पर दिखाएंगे ऐसे कि जैसे ये ना हो तो देश ही ना चले।
चिंता ना कीजिए, थोड़ी देर में आ जाएंगे। ज्यादा दिनों तक विपक्ष की राजनीति नहीं कर पाएंगे। हेलो।
हेलो कन्नी,
अबे तुम लोग को यही समय मिलता है क्या फोन करने के लिए?
कोई बार बार बाबा तुमसे मिलने आए हैं।
ये बाबा कौन है भोसड़ी का?
हम क्या जाने, बनारस में बाबाओं की कमी है क्या?
कोई पुलिस वुलिस का चक्कर तो नहीं है?
लगता तो नहीं। साथ में अंग्रेज चेले चपाटे भी हैं, मर्सिडीज में बैठा है।
अच्छा ठीक है।
Kenny, my money.
Next time on boat baby. Okay.
कैसे हो कानी?
भोसड़ी के नक्का तू।
अरे सवित्रा बहनी, सवित्रा बहनी, अरे कहाँ हो?
हम यहाँ हैं।
अरे छत पर क्या चोंच लड़ा रही हो? गजब हो गया बहनी, सुनोगी तो हैरान रह जाओगी।
अरे ऐसा क्या हो गया?
वो अंग्रेजन लौट आई है।
कौन?
कथरीन। और कौन?
कथरीन?
हाँ, साथ में वो नौवा भी है। हाँ। वो चूतिया बाबा हो गया है, बार बार बाबा खड़ताल बजा के आशीर्वाद देता है, आगे पीछे चेला चाटी। बता रहा था कि अस्सी में पुराना वाला अखाड़ा खरीद लिया है, वहां योगा आश्रम बनेगा, और वो ससुरी बनारस पे दूसरी किताब लिख रही है।
अच्छा है, अब विदेशी इतिहास लिखेंगे, भारत का और बनारस का।
आज तुम्हारा ध्यान कहीं और है बहना, तुमने हमें गौर से देखा तक नहीं। कैसा है? अभी अभी बनवाया है।
बाबा, हमें कंप्यूटर क्लास की फीस भरनी है।
बेटे क्यों सीखना है कंप्यूटर? क्या इसके पहले कंप्यूटर के बिना देश नहीं चलता था क्या? कहां से इतना पैसा लाएं? चार फल खरीदने की तो हैसियत नहीं है हमारी। मंदिर जाते हैं तो पंडे पुजारी चढ़ावे से निकालकर दो चार फल हमारे हाथ में रख देते हैं, वही हम तुम्हें देखकर खुश हो जाते हैं। जो पढ़ रही हो वही बस है हमारे लिए।
तबीयत तो ठीक है ना आपकी?
हमारी तबीयत को क्या हुआ? हम पप्पू की दुकान तक टहल कर आ रहे हैं, तुम खाना खा लेना।
<laughs> आइए आइए पांडे जी।
प्रणाम।
प्रणाम प्रणाम।
इससे पहले कि अस्सी घाट अमेरिका के मियामी का आसामी हो जाए और घाट के विदेशी और चौराहे के स्वदेशी इस देसी मोहल्ले की खाट खड़ी कर दें।
प्रणाम।
आइए और देखिए किस कदर घंडऊ गदर मचा रहे हैं, ये दड़बे के गदर है। हाँ गया गुरु।
कल की देखो तो क्या था अस्सी, कुछ था क्या? क्यों पांडे जी? पर जैसे ही प्राचीन पंडों ने काशी को धर्म और मोक्ष की नगरी घोषित किया, वैसे ही देश भर के राजाओं, सामंतों, व्यापारियों ने घाटों के किनारे किनारे अपने महल और मंदिर बनवाने शुरू कर दिए। अब जब मंदिर बन गए तो उनके बगल में कोठरियां भी बनवाई गई, ताकि ये पंडे पुरोहित इन मंदिरों में दिया बाती भी कर सकें और पूजा पाठ भी करते रहें। और ये पंडे पुरोहित अपने जजमानों के कल्याण के लिए धर्म कर्म करते रहे। अपने बच्चों को ज्योतिष, कर्मकांड, संस्कृत सिखाते पढ़ाते रहे। न जमीन जायदाद की चिंता, न राशन पानी की चिंता, न कपड़े लत्ते की।
इसमें एक बात और जोड़ लीजिए गया गुरु, इन्हीं पंडों के पूजा पाठ के भरोसे वो अपनी रिया पर अत्याचार और जुल्म भी करता रहा कि जो पाप करो, जितना पाप करो, इन सब के प्रायश्चित का विधान हमारे पुरोहित के पास है।
चाहे कोई बात करो, ये कम्युनिस्ट भोसड़ी के अपनी फिलॉसफी पेलने से बाज नहीं आते। खैर, आजादी के पहले सब कुछ चकाचक था। हालत बिगड़ी जमींदारी खत्म होने के बाद। अरे जो अपना नहीं संभाल पा रहे थे वो पंडे पुरोहितों को क्या संभालते। सो जजमानी की कमाई बंद और इधर बंद ही बंद है, कोई आमदनी नहीं। जिंदगी भर कभी न खुद कुछ किया और न अपने बाल बच्चों को कुछ करने दिया।
अरे क्या हुआ पांडे जी?
हम कुछ गलत कह गए क्या?
पानी पिएंगे?
नहीं,
क्या छिपा रहे हैं?
एक महीने बाद हमारी नौकरी नहीं रहेगी।
क्यों?
पाठशाला को अब ऐसे अध्यापक की जरूरत है जो संस्कृत के साथ अंग्रेजी भी पढ़ा सकता हो। हमें कह दिया गया है कि हम सेवा संघ की धर्मशाला संभालना चाहें तो हमें कुछ तनख्वाह मिल सकती है। सावित्री, क्या अब हम इसी लायक रह गए हैं कि तीर्थ यात्रियों की दरी कंबल और कमरों का ध्यान रखें? हमारे पिता ने हमें अंग्रेजी नहीं पढ़ाई। भारत की आत्मा संस्कृत साहित्य में है। संस्कृत देववाणी है। यही सुनते पढ़े हुए हैं हम और जीवन भर अंग्रेजी को गरियाते रहे। हमारे बच्चों को भी हमने अंग्रेजी से दूर रखा और आज
आप इतना हताश क्यों हो रहे हैं? बनारस में सैकड़ों संस्कृत की पाठशालाएं हैं और विदेशी भी तो संस्कृत पढ़ रहे हैं।
सावित्री, हम अपने बच्चों को अंग्रेजी पढ़ाएंगे।
हम अपने बच्चों को संस्कृत भी पढ़ाएंगे और अंग्रेजी भी।
बार बार बाबा की एक चेली बता रही थी कि बाबा ने योग के बल से अमेरिका में अपने लिंग पर आठ किलो का अष्ट धातु का ग्लोब उठाकर दिखा दिया और मंच से नीचे बालू में फेंक दिया।
है?
चेली ने कोई और ग्लोब देखा होगा।
अरे कुछ भी कहो पर निकवा ने तो कमाल कर दिया। इन दिनों जो भी अस्सी पर उतरता है सीधे बार बार बाबा का पता पूछता है।
अरे पूरा देश ही नौटंकी देखने में बिजी है भाई।
हर हर महादेव,
हर हर महादेव।
हर हर महादेव। कैसे हो उपाध्याय जी?
हम तो अस्सी पर ही रह गए, तुम तो अमेरिका पहुंच गए नेकवा।
साहसे वसते लक्ष्मी, साहस नहीं करोगे तो लक्ष्मी कहां से आएगी उपाध्याय जी? देखिए, मैं पूरे विश्व को आर्य बना रहा हूं। कृण्वंतो विश्वम आर्यम।
जय हो। सही कह रहे हो नेकवा, अब तो ये सारा संसार ही हमारा कुटुंब है। रुपया पैसा सब संबंध जोड़ देता है। <laughs>
हम्म, पांडे जी दिखाई नहीं दे रहे।
अरे गए होंगे किसी जजमान के यहाँ, या कहीं देश राष्ट्र धर्म पर विचार पेल रहे होंगे, और क्या।
अब वेदांत और साहित्य कौन पढ़ता है पांडे जी? बैलगाड़ी की युग की भाषा होकर रह गई है संस्कृत। किसी तरह कर्मकांड की बदौलत जिंदा है, वरना कब के मर गई होती है।
अभी तो पुराने आचार्य पढ़ा रहे हैं, वो नहीं रहेंगे तो बताऊंगा। तब तक आप चाहें तो एक चिट्ठी लिख दीजिए, मैं सिफारिश करूंगा, आपको कहीं से कुछ सहायता मिल सके।
क्यों चाहिए नया डिजाइन वाला शर्ट? पुराना है तो बुरा है क्या? चरित्र आदमी को बनाता है, कपड़े नहीं।
बाबा, पानी।
तुम्हारी कंप्यूटर क्लास का क्या हुआ?
बाद में पढ़ लेंगे, ट्यूशन करके पैसे जमा कर लेंगे।
अभी हम जिंदा हैं, कुछ करेंगे।
जी बाबा।
आओ इधर आओ। अब बड़ी हो गई हो, छोटी थी ना तो दौड़ कर हमारे सीने से आ लगती थी। कब से सीने नहीं लगी हो तुम?
पंडित जी मरना चाह रहे हैं क्या?
किससे मिलना है?
पांडे जी घर पे हैं?
सब आएंगे,
You all wait on ghat, I'll I'll join you soon.
आइए। जूते यहाँ उतार दीजिए। है रे, तू नेकवा तो नहीं?
जी।
नेकवा आया है, जाओ भीतर।
पाए लगी पांडे जी।
अरे नक्का तू आ बैठ। कैसे आना हुआ?
घाट पर गया था सबसे मिलने, आप नहीं दिखाई दिए तो सोचा घर पे ही।
आज तबीयत ठीक नहीं है हमारी,
आप आप बिल्कुल ना बदले पांडे जी।
पर तुम तो बिल्कुल बदल गए हो। ये खड़ताल बड़ताल बचाकर तुम क्या बेच रहे हो?
जैसे एक्टर तेल और साबुन, क्रिकेटर कपड़ा लत्ता मोटर मोबाइल, नेता देश और भूखा ईमान बेचता है, वैसे ही मैं विदेशियों को योग बेचता हूं।
कब से ये योग सीख गया हरामी?
कैथरीन जब इंडियन फिलॉसफी सीख रही थी तब हम अंग्रेजों की भाषा, उनकी ज़रूरतें, उनके सपने और उनकी फिलॉसफी सीख रहे थे। हम कम पढ़ ज़रूर थे, पर हमने गलियों, चौराहों और घाटों पर उस तरह और कैंचियां चलाई थीं। अंग्रेजों के साथ चरस गांजे का दम लगाया था। ये बात समझते हमें देर नहीं लगी कि दुनिया दुनिया एक बड़ा बाजार है।
पहले समाज में एक बाजार होता था, अब बाजार में एक समाज सांस ले रहा है। और कैथरीन इस बाजार को खूब समझती थी। कैथरीन के साथ हम ऋषिकेश चले गए, वहीं थोड़ा योगासन सीखा और हो गए योगाचार्य। अमेरिका पहुंचे तो एक बार्बर हो गया बार्बर बाबा।
सुखी हो?
पांडे जी, आज हम सफल हैं क्योंकि आज हम सुख देने वाले साधन खरीद सकते हैं। बचपन में पढ़ा था, सर्वे गुणाः कांचनम आश्रयन्ते, सारे गुण पैसे से खरीदे जा सकते हैं। जो धनवान है वो गुणवान है, जो निर्धन है वो
वो
वो समाज का कचरा है। यहां ज्ञान की उपासना करने वाला भूखा मरता है और पाखंड की पूजा होती है। देखिए, मैं योग बेचता हूं और कैथरीन दुनिया को भारत क्या है समझाती है।
हम पड़ोस में टीवी देखने जाए बाबूजी?
जाओ, जल्दी आ जाना।
कन्नी बता रहा था कि आपने बनारस और सारनाथ पर किताबें लिखी हैं।
जी।
अब कैथी भाभी बनारस पर दूसरी किताब लिख रही हैं, उसमें एक चैप्टर अस्सी पर।
हम्म।
आपसे भला अच्छा अस्सी को कौन जानता है?
हाँ, पर बनारस के बारे में आप क्या जानती हैं?
सहोदर जी, आंकड़े है मेरे पास रांडो सांडो और सन्यासियों के, जिनके लिए बनारस कभी प्रसिद्ध था। पिछले कुछ सालों में ही कितना अंतर आया है उनके संख्या में। बुरा ना माने तो मैं कहना चाहूंगी कि वाराणसी is dying.
तो क्या चाहती हैं आप? मठ और आश्रम राणों से भरे रहें, सांस सड़क और गलियों में जहां तहां गोबर करते रहें, जो धूर्त दाढ़ी दाढ़ा बढ़ाए हुए लोगों को चूतिया बना रहे हैं उनको सन्यासी समझते रहें।
आस्ते आस्ते डॉक्टर, हल्ला नहीं। नाराज क्यों हो रहे हो?
वो कह रही है कि बनारस मर रहा है और आप सिर हिला रहे हैं। इसी बनारस के लिए सात समंदर पार से दौड़ लगा रहे हैं ये भोसड़ी के अंग्रेज।
अरे यार कुछ तो लिहाज करो, महिला है।
अरे महिला है तो क्या कपाट पे बैठ के मुंह देगी?
समझाओ इनको।
मैं जानती हूँ, गालियाँ पाना और गालियाँ देना, जलील होना और जलील करना अस्सी की संस्कृति है। नमस्ते।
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 बड़ा गंदा काम किया है तुमने।
सरशी दीन बंधु, बाभनों में तिवारी, ऊंट की सवारी, मैभा मैतारी, हैजा की बीमारी, कोहड़ा की तरकारी, लालाओं में पटवारी, और इसी कहावत में एक नाम और जोड़ लो, अमेरिकन नारी। इनका कोई भरोसा नहीं है।
आप खामखा नाराज हैं अमेरिका से। जो दो ढाई हजार विदेशी हैं गलियों में, उसमें सबसे कम अमरीकी हैं।
गलियों में और सबसे कम, कुछ आपको पता भी है कि गलियों में क्या हो रहा है? धंधा, डॉलर का धंधा। आपको मालूम है कितने मकान खरीदे गए हैं इस मोहल्ले में लोकल आदमियों के नामों से? फर्जी शादियां की गई हैं वीजा एक्सटेंशन के लिए। बीसों घरों में साइबर कैफे खुले हैं अपनी सुविधा और जनसंपर्क के लिए, और इसे ही हम समझते हैं ग्लोबलाइजेशन। वो जब तक चाहें आएं जाएं, यहां पर रहें। हमारी हैसियत ही क्या है?
डॉक्टर साहब, पर वे कहां हमारी गोद में आकर बैठ रहे हैं? हम ही भाग रहे हैं उनके पीछे।
भाग नहीं रहे हैं, उनकी गोदी में बैठने के लिए तड़प रहे हैं। थोड़े दिनों बाद यही कहेंगे कि अस्सी जर्जर हो रहा है, ढह रहा है, मर रहा है, इसे हमें दे दो, हम इसे नया कर देंगे, एकदम चमाचम। आज अस्सी, कल बनारस, परसों दिल्ली, नरसों पूरे देश को अपनी गोद में बैठा लेंगे। ये तो बाद में पता चलेगा कि हम किसकी गोद में बैठे हैं, जसोदा मैया की या पूतना की।
काशी हिले पटना हिले, काशी हिले पटना हिले, कलकत्ता हिले ला तोहरी लचके जब कमरिया, सारी दुनिया हिले ला तोहरी लचके जब कमरिया।
कन्नी
अरे पा लगी पांडे जी,
खुश रहो।
पान खाएंगे?
नहीं, बात यह है कन्नी
जी कहिए।
कि
हम्म, किराएदार ढूंढ रहे।
हम्म हम्म पांडे जी, वो कोई हरामी आपके दरवाजे पर बोर्ड लगा गया है।
वो हम लगाए हैं हम।
आप लगाए हैं?
अरे दुनिया ग्लोबल विलेज हो रही है और हम अस्सी को ही दुनिया समझ रहे हैं। अब अगर हम परंपरा आगे नहीं बढ़ाएंगे तो यूनिवर्सिटी तो बढ़ा ही रही है। हम गलत कह रहे हैं तो बताइए।
हाँ।
आचार्य जी, आचार्य जी, पालगी चाची,
कहां कहां से फांस लाता है रे नई नई रंडियों को लौंडा का नाती। चुपके से खिसको यहां से, नहीं तो किस तरह मुंह में झोंस देंगे।
Acharya and his wife,
नमस्ते।
भाग यहां से भोसड़ी की।
she is welcoming you.
Thank you, thank you.
Pandey ji बुलाए।
कौन है सावित्री?
C'est super.
देवी जी मादलेन हैं, फ्रेंच हैं। भोसड़ी की ना ठीक से इंग्लिश जानती है ना हिंदी, साथ में शब्दकोश लेकर चलती हैं।
Yes, yes.
यहां का रेट तो तुम्हें पता होगा कन्नी।
जी गुरु। आ, तो गुरु ये सौदा पक्का समझो। हाँ
क्यों आई थी वो अंग्रेजन उस लफंगा लुच्चा के साथ?
संस्कृत पढ़ना चाहती है।
और रहेगी कहां?
इसी घर में, यहां।
थूक कर चाटते शर्म नहीं आती आपको? कल तक आप ही घूम घूम कर मोहल्ले में इन अंग्रेज अंग्रेजनों को मलेच्छ और जानवर कह रहे थे कि साले नहाते धोते नहीं हैं, झाड़ा फिरते हैं तो कागज से पोंछ कर फेंक देते हैं। कहते थे कि नहीं? और उस दुबे का मकान तो बड़ा था, तो क्यों आसमान सर पे उठा लिया था जब वो एक अंग्रेज को रखना चाहता था? वो तो बाल बच्चे वाला भी था, बीवी भी थी उसके साथ। तब मोहल्ले के लड़के लड़कियां खराब हो रहे थे, धर्म भ्रष्ट हो रहा था। और अब तुम यहाँ खड़े खड़े क्या तमाशा देख रहे हो? चलो यहाँ से। खबरदार जो उस अंग्रेजन को घर में घुसने भी दिया तो जीने ना देंगे हम।
एक बात पूछें, कहीं तुम्हें जलन तो नहीं हो रही अंग्रेजन से?
हो रही है ना, और क्यों ना होगी?
अब भी रह गए हो किसी औरत के काम के। हमारे बाप अस्पताल में मर ना रहे होते तो आप ही एक मर्द नहीं बचे थे हमारे भाग में। मर नहीं रहे थे हम अपने से उम्र में पंद्रह साल बड़े रणवे से शादी के लिए।
तो फिर क्यों इतना परेशान हो रही हो तुम?
परेशान अपने लिए नहीं, बच्चों के लिए हो रहे हैं।
और हम क्या अपने लिए कर रहे हैं? देखिए कभी जगुआ की औरत की साड़ी और अपनी देखो, अपना कान, नाक, गला, कलाई देखो। क्या मैं नहीं चाहता कि तुम बढ़िया बढ़िया साड़ियां पहनो, गहने पहनो, बेटी कायदे से लिखे पढ़े, अच्छे घर में उसकी शादी हो, अच्छा वर मिले, ससुराल जाए तो सास ताने ना मारे। संस्कृत लिखने पढ़ने का सुख तो तुमने भोग ही लिया है, अब क्या चाहती हो? बेटे भी घाट पर बैठे।
आज तक आपने समझौता नहीं किया तो अब ये सब क्यों?
रोटी का चक्का जब कुचलता है ना, तो सबसे पहले मूल्य सिद्धांत कुचले जाते हैं सावित्री। गरीबी सब कुछ रौंद देती है।
हम अपनी जरूरतें बढ़ाने के बजाय कम भी तो कर सकते हैं।
कौन हो तुम और क्या कम करोगी? क्या खाओगी और क्या अपने बच्चों को खिलाओगी? अपनी कौन सी जरूरतें कम करोगी? आज शाम को कन्नी आ रहा है खाने पर। नीति यही कहती है कि अगर वो हमारा ध्यान रखता है तो हमें भी उसका ध्यान रखना चाहिए। प्रेयो मंदो योगक्षेमाद व्रणीते। यम ने नचिकेता से कहा, नचिकेता, जरूरी नहीं कि मन को अच्छा लगने वाला रास्ता सच का रास्ता हो, इसलिए समझदार अच्छा लगने वाले, सुख देने वाले रास्ते के बजाय श्रेय के रास्ते को, सच के रास्ते को चुनता है।
एक अंग्रेजन को घर में रखना हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है। आप उसे रख दीजिए उपाध्याय या दुबे के घर में, वो चाहते भी रहे हैं, बस पढ़ने आ जाए करे यहाँ।
चूतिया हैं हम, हर महीने अपनी जेब से पंद्रह हजार रुपए उन्हें दिया करें।
पंद्रह हजार?
<laughs> पंद्रह हजार रुपए जोड़ो सर, एक दिन का किराया पांच सौ रुपए, तो तीस दिन के कितने हुए? और वो मेरे हिस्से का किराया है, यहां रहेगी तो किसके हुए? दो सौ नहीं, डेढ़ सौ रुपए प्रति घंटा के हिसाब से ट्यूशन के भी जोड़ लो, कितने हुए?
साढ़े चार हजार।
साढ़े चार हजार में पांच सौ करनी के निकाल दो और उसमें पंद्रह हजार किराए के जोड़ लो, तो कितने हुए?
उन्नीस हजार
और तुम चाहती हो कि हम सिर्फ चार हजार अपने पास रखें और पंद्रह हजार उपाध्याय या दुबे को दे दें? <laughs> हमसे बड़ा चूतिया और कोई होगा दुनिया में? एक बात और जान लो, जरूरी नहीं कि वो छह महीने ही रहे। यदि वो खुश हो गई हमारे तुम्हारे व्यवहार से तो साल डेढ़ साल के लिए भी उठा सकती है कोठरी। और वो चली भी गई तो सीजन में हजार डेढ़ हजार रुपया भी किराया मिल सकता है, हर दिन के हिसाब से। बोल रहा था कन्नी।
है, लेकिन कोठरी है कहाँ? दो ही तो कोठरियां हैं, तो फिर वो रहेगी कहाँ?
छत पर।
छत पर? तो क्या आंगन और बैठक से होकर आएगी जाएगी? और छत पर है क्या जहां रहेगी?
तुम चिंता मत करो, मैंने कन्नी से बात कर ली है। तीन महीने का एडवांस लेंगे और महीने भर में कोठरी तैयार करवा लेंगे।
अरे कोठरी तो तैयार करवा लोगे, लेकिन उसके आने जाने का क्या करोगे?
तुम तो बड़ी अझेल औरत हो, ना चैन से जियोगी ना रहने दोगी।
जय श्री राम।
अरे आओ भाई कन्नी आओ।
<laughs> पालगी चाचा, पालगी चाची। वाह, अब जाइए सवा किलो लड्डू चढ़ाइए संकट मोचन हनुमान जी को, और कल सुबह ईटा सीमेंट बालू गिरवा दीजिए और काम शुरू करवा दीजिए कोठरी का। कल शाम को एडवांस दे रहा हूं।
तुम्हारा एहसान कभी नहीं भूलूंगा कन्नी, पर उसे कह देना कि बहुत जल्द ना मचाए। हमने पंचांग देख लिया है, दिशा मुहूर्त सब समझ लिया है।
अच्छा
छत पर जो कोठरी बनाएंगे उसका मुंह पूरब की ओर होगा, गंगा की ओर।
अच्छा, वाह।
तीनों तरफ खिड़कियां, जहां से देखो वहां से बनारस दिखाई देगा। कोशिश यही करेंगे कि महीने भर में तैयार हो जाए कोठरी।
महीना? सात आठ दिन के काम के लिए महीना?
सात आठ दिन में अटैच लैट्रिन बाथरूम के साथ कोठरी कैसे बनेगी कन्नी?
हम आपको बताते हैं। देखिए, इस कोठरी में तो कुछ करना नहीं है, बनी बनाई है, बस एक लैट्रिन बाथरूम अटैच कर देना। ये जो बगल वाली छोटी कोठरी है उसमें नल लगवा दीजिए, फुहारा लगवा दीजिए, अंग्रेजी स्टाइल का गमला लगवा दीजिए, तौलिया वोलिया टांगने के लिए टॉवल रॉड लगवा दीजिए, शिवर लाइन तो बाहर से गई है, बस उसमें कनेक्ट करवा दीजिए। अब कितने दिन लगेंगे इसमें?
कैसी बात कर रहे हो कन्नी? ये कोठरी नहीं महादेव जी का घर है। हम यहां पूजा करते हैं रोज, गली से गुजरने वाले भी जल चढ़ाते हैं, फूल माला चढ़ाते हैं।
अरे पांडे जी, शिव जी कोई राम लला तो है नहीं कि जहां थे वहीं रहेंगे, टस से मस नहीं होंगे। अरे वो ठहरे घुमंतू देवता, अपने मन के राजा, साथ में नंदी है, कभी कैलाश पर तो कभी काशी में, आज कोठरी में तो कल छत पर जा बैठे। आप क्या कर लेंगे उनका? अगर हम गलत हैं तो कहिए।
एक अनिया, कान खोल के सुन लो हमारी बात। काशी के हर घर के बाबा हैं महादेव, घर के मुखिया। वो जहां चाहेंगे वहां रहेंगे, उसके लिए तुमसे नहीं पूछेंगे।
अरे चच्ची, अरे हम आप ही का भला सोच रहे हैं। जरा सोचिए, Bed tea, morning tea, afternoon tea, evening tea, breakfast, lunch, dinner, न जाने कितनी जरूरतें। अरे कितनी बार आप सीढ़ी ऊपर नीचे चढ़ेंगे, अब आप यही करेंगे क्या?
वो सब हम कर लेंगे, सारा कुछ हम कर लेंगे, ये हमारी जिम्मेदारी है।
पांडे जी, मैं कुछ कहना नहीं चाहता था अपनी जुबान से, लेकिन सुनिए अब आप। ये आप देख रहे हैं गंगा की ओर खुलने वाली खिड़की, मादलेन रोजाना पांच सौ रुपया इसी खिड़की का दे रही है, ना कि आपकी कोठरी के, ना ही आपके दाल रोटी के। बस उसकी इतनी इच्छा है कि कमरे के साथ अटैच लैट्रिन बाथरूम हो, तो आपको क्या परेशानी है उस कोठरी को टॉयलेट बनवाने में? खैर, आप ब्राह्मण, मैं ब्राह्मण, मेरा गोत्र आपसे ऊंचा ही है, सांडिल्य गोत्र। आप विद्वान हैं, वेद शास्त्र सब पढ़े हैं। जरा सोचिए, महादेव जी के बगल के कमरे में कोई विधर्मी रहे तो क्या उनको बर्दाश्त होगा? अरे वो खुद ही वहां से भाग खड़े होंगे। खैर, मेरा धर्म था कि आपके भले की बात करूं, अब आप जाने, आपका काम जाने। सोचिएगा। मैं आऊंगा कल मादलेन के साथ शाम को, तीन महीने के एडवांस के साथ। जय श्री राम।
सावित्री, तुम चिंता मत करो, हम कनी का कमीशन बढ़ा देंगे। सावित्री, मादलिन के लिए नींबू की चाय बना देना। सावित्री, मादलिन के लिए पानी तो गर्म कर दो। सावित्री, मादलिन आ रही है, फटाफट झाड़ू पोछा कर लो। सावित्री, मादलिन ट्यूशन से उठ रही है, चाय पिएगी। मादलिन कल सारनाथ गई थी, आज रामनगर जाएंगी। लंच थोड़ा पहले करेगी मादलिन। रोज रोज वही रोटी, वही दाल, वही सब्जी, वही भात। नहीं यार सावित्री, कभी चेंज भी होना चाहिए, कुछ स्पेशल। गुड नाइट को संस्कृत में कहेंगे शुभ रात्रि।
शुभ रात्रि।
<laughs> गुड। जरा बिस्तर बिस्तर देख लेना, चादर गंदी हो गई हो तो बदल देना।
कैसी है तुम्हारी पेइंग गेस्ट? अपना अंगिया जांगिया खुद ही धोती है कि तुम धोती हो?
भाग यहाँ से भोसड़ी की।
अरे दैया देखो नखरा।
अंग्रेजन को घर में घुसने नहीं दूंगी।
अबे धर्मनाथ कहां है बे? गधे, सुअर, उल्लू के पट्टे, हे पांडे, निकल बाहर कोठरी से।
जटाटवी गलज्जल प्रवाह पावितस्थले
उठ दुर्मति, मैंने बहुत बर्दाश्त किया रे। जहां तूने मुझे रखा है वो मंदिर है या माचिस? हिमालय की ऊंचाइयों पे रहने वाला मैं, खुले आकाश में जहां साफ हवा है, ठंडी ठंडी बयार है, और तूने साले मुझे यहां बिठा रखा है जमीन पर, नाली के पास जिसमें गोमूत्र बहता है। तेरी मजाल कैसे हुई मुझे डिब्बा डिब्बी में बंद करने की? दम घुटता है मेरा उस काल कोठरी में। अगर अपनी खैर चाहता है तो ले चल मुझे अभी इसी क्षण छत पर खुले आकाश में, जहां धूप है, बारिश है, सूर्य है, चंद्र है, तारे हैं और नक्षत्र हैं। उठ और ले चल इसी क्षण।
बाबा, हिम्मत नहीं पड़ रही है हमारी, लोग क्या कहेंगे?
तू मेरी सुनेगा कि लोगों की? देख रहा है ये तीसरी आंख?
बाबा, डर इसलिए लग रहा है कि वो एक अंग्रेजन है।
तूने वेद पढ़ा, पुराण पढ़ा, सब पढ़ा, पर मूर्ख का मूर्ख ही रह गया। मैंने प्राणियों की सृष्टि की है, हिंदुओं की, ईसाइयों की, मुसलमानों की नहीं। ये तूने बनाए हैं। जा समझा मोहल्ले को। अब उठ और ले चल, चल।
किशोर चंद्रशेखरे रति प्रतिक्षणं मम।
पाणे जी, अरे पाणे जी, क्या हो रहा है महाराज? ये ईट बालू सीमेंट ये सब का है?
क्या बताएं उपाध्याय जी, कल रात शिवजी हमारे सपने में आए, गुस्से में थे, कह रहे थे यहां कोठरी में हमारा दम घुटता है, हमें छत पर खुले आकाश में ले चलो, जहां खुली हवा है, चांद है, तारे हैं, सूर्य है।
<laughs> अरे तो चमत्कार हो गया पांडे जी। शिव जी हमको कितने दिन से कह रहे हैं, अरे तू मनुष्यों के रहने की चिंता कर, मैं तो कहीं भी रह लूंगा, पर हम तो आपके डर के मारे कुछ बता नहीं रहे थे ना। अब शिव जी ने आपको आदेश दे दिया, चलिए हो गया फैसला। अरे तिवारी, शुक्ल, चतुर्वेदी, अबे दुबे, चौबे कहां हो गए सबके सब, बाहर आओ। अरे चमत्कार हुआ है, चमत्कार।
हर हर महादेव। पांडे जी, पांडे जी गजब हो गया। महीनों से हमें शिवजी कह रहे हैं कि चौबे हमें किसी पेड़ के नीचे बिठाओ, यहाँ बहुत बू आती है, पर हम मान ही नहीं रहे थे। लेकिन अब प्रायश्चित के लिए आज ही हम अखंड हरि कीर्तन रख रहे हैं, जरूर आइएगा।
आश्चर्य पांडे जी, आश्चर्य। दो दिन पहले ही शिवजी हमें सपने में कह रहे थे कि अबे तिवारी हमें घाट पर कहीं गंगा के नजदीक बिठाओ, पर हम सपने पर कैसे यकीन करते। पर अब हम क्या कहें, इसीलिए कल ही हम रामचरितमानस का अखंड पाठ रखेंगे और शिव जी को उठाएंगे। <laughs> प्रसाद लेने जरूर आइएगा। जय राम जी की। हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव।
किसी को कोई सपना नहीं आया, पर कल सुबह तक पूरा अस्सी सपना देख चुका होगा। जाइए, रोकिए उन्हें, वरना हर घर से हमारे बाबा बेघर होंगे।
सावित्री,
पंडित जी, शिवलिंग हटाते वक्त टूट गया है।
पांडे जी, भैया चलो हटाओ ना। अरे पांडे जी, आपने पंचांग देखा क्या? कल सौभाग्य योग है। हम तो सोच रहे हैं कल ही गाजे बाजे के साथ शिवजी को चौराहे पर बैठा देंगे। आपने कौन सा मुहूर्त निकाला है?
उपाध्याय, हमारे शिवजी हटाते वक्त टूट गए।
ए भाई, क्या कर रहे हो यहां? जाओ जाके अपना काम करो ना। हाँ? अरे पांडे जी, आप दुखी हो रहे हैं? खुशियां मनाइए, खुशियां। शिवजी कृपा कर रहे हैं आप पर, वे स्वयं आपके घर से जा रहे हैं। आप तो गाजे बाजे के साथ उन्हें भेजने की तैयारी करिए और मित्रों को बुलाइए, फिर भंडारा करिए, उत्सव मनाइए और चढ़ाइए फिर एक कोठरी ऊपर बनाकर किराए पर।
उपाध्याय जी, हम कोई उत्सव नहीं मनाएंगे, कोई भंडारा नहीं करेंगे। जाइए आप यहां से।
पांडे जी, पांडे जी,
पांडे जी,
चलिए, धर्म संसद बैठी है, सभी को बुलाया है।
हर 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 हर।
भाई तिवारी, तिवारी, अरे जल्दी चलो, वहां धर्म संसद बैठ रही है।
क्या बात है उपाध्याय?
जो धर्मनाथ पड़वा पलट गया ना तो मौका गया हाथ से, समझो कि नहीं? चलो।
धर्म का इतना अपमान।
हम अस्सी की ईंट से ईंट बजा देंगे, पर एक भी मूर्ति खिसकने नहीं देंगे। हम कैसे मान लें शिवजी सपने में आए?
अरे ये क्या बात हुई, शिवजी सपने में क्यों नहीं आ सकते?
क्या सबूत है आपके पास कि शिवजी ने सपने में आदेश दिया?
अरे अब सपने का सर्टिफिकेट कोई कहां से लाए? ये तो वही बात हुई कि रामलला के जन्म का सर्टिफिकेट लाओ। क्यों तिवारी?
अस्सी को अयोध्या बनाना चाहते हैं आप लोग?
और बनाना ही चाहते हैं तो सुनिए आप लोग, क्या था काशी? महाशमशान।
अरे आप लोग पांडे जी को भी कुछ बोलने देंगे कि नहीं?
आ,
आप क्या कहना चाहते हैं?
बचपन से हमने यही सुना है कि वह कन कन में बसा है। अब उसके कन कन में बसने का सर्टिफिकेट हम कहां से लाएं?
बताइए, वो हवा में है, आग में है, पानी में है।
अब आग में पानी में होने का सर्टिफिकेट कहां से लाए भाई? हैं?
बातें न बनाइए पांडे जी, और सीधी तरह जवाब दीजिए, आपकी हिम्मत कैसे हुई शिवजी को उठाने की?
ए, खबरदार अगर किसी ने पांडे जी के खिलाफ एक शब्द भी कहा तो। हाँ, अरे हर दिन घाट पर रोज सुबह सैकड़ों लोग महादेव की मूर्ति बनाते हैं गंगा की माटी से, पार्थिव महादेव, उसकी पूजा करते हैं, उसके बाद उसको गंगा जी में बहा देते हैं। उनसे किसी ने आज तक सर्टिफिकेट मांगा है क्या? हाँ? अरे ये हमरे और शिव जी के बीच की बात है, आप लोग कहां से बीच में आ गए? सपना हम देखें, आप लोग तो नहीं देखे ना।
काशी का कंकर कंकर शिव शंकर, काशी महादेव को छोड़कर कुछ है क्या? अब इसका प्रमाण पत्र कहां से लाएं?
सर्व खलुदम ब्रह्म। अरे पूरे ब्रह्मांड में जो कुछ है वो शिव ही तो है। अब कौन भोसड़ी का उसका प्रमाण पत्र लेके आएगा?
हर हर महादेव,
हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव।
अस्सी घाट के पास बाल गोविंद मिश्रा के निवास पर अखंड हरि कीर्तन और प्रसाद के लिए अस्सी मोहल्ला वासी सपरिवार आमंत्रित हैं। आइए आइए, जरूर आइए। जय श्री राम।
राधेश्याम, देख रहे हो अस्सी के पंडों का पाखंड? अब बताओ, इन पंडे पुरोहितों का पुतला कौन जलाएगा?
हम जलाएंगे और उनकी अर्थी भी निकालेंगे, पर आप खुशियां मनाइएगा क्योंकि आज अस्सी ढह गया। जो किसी से नहीं हारा वो आज जिंदगी से हार गया। अरे भोसड़ी के एस पी मिश्रा, आज अस्सी का काशी की आत्मा का अपहरण हो गया। अब कौन सी फिरौती दे उसे छुड़ाओगे? दुनिया के बाजार में खड़ा तुम्हारा अस्सी बिक रहा है। खुशियां मनाओ। हे पप्पू, सबको हमारी तरफ से अस्सी की तेरहवीं की चाय पिला।
खाना खा लीजिए।
हमें भूख नहीं है।
पांडे जी,
बुभुक्षितम किम न करोति पापम। भूखा आदमी क्या पाप नहीं करता, यही पढ़ाया हमने। और चार दिन अपने डर से नहीं लड़ पाए हम। हमसे क्या हो गया सावित्री, जो आदर्श सदियों तक हमलों से, हथियारों से, बदली हवाओं से नहीं हारे, वो आज छोटी छोटी जरूरतों से, लालच से, चंद रुपयों से हार रहे हैं। ये क्या हो रहा है?
हम अपने ही मंदिर, अपने ही मस्जिद अपने हाथों से तोड़ रहे हैं। हमने अपने ही बाबा को अपने घर से निकाल दिया। जैसे काशी में अपने बूढ़े माँ बाप को छोड़कर भाग जाता है, वैसे ही हमने अपने बाबा से धोखा किया। ये हम कहां से कहां आ गए सावित्री, ये हम कहां से कहां आ गए।
एक बात कहे, हमने कभी कुछ पाने के लिए रामचरितमानस का पाठ नहीं किया। हमें तो मानस में जिंदगी से लड़ने की ताकत मिलती है, इसलिए हम उसे बार बार पढ़ते हैं। हमने कभी राम जी से प्रार्थना नहीं की कि दुखों से, मुसीबतों से हमारी रक्षा करना, पर हाँ, हमने हमेशा उनसे ये कहा कि दुखों से, मुसीबतों से लड़ने की हमें शक्ति देना। देखना पांडे जी, हम इस संकट से भी लड़ेंगे। हाँ।
सावित्री, देखो हम क्या लाए हैं।
नदी की धारा की तरह जिंदगी अपना रास्ता ढूंढ ही लेती है।
पांडे जी, थोड़ा चंदन मिलेगा?
जितना चाहिए ले लो भाई, सब महादेव का है।
पांडे जी और बहरूपिया अब साथी,
ऐसे बेलो। ऐसे।
सावित्री और मादलेन अब सखियां हैं। मादलेन अब पांडे परिवार का हिस्सा है। कन्नी गुरु अस्सी को अमेरिका बनाने में देश के बड़े बड़े गुरुओं का साथ दे रहा है, जिनके लिए देश और विश्व बाजार है और लोग कंज्यूमर। बाबा का योगाश्रम और योगा चैनल चल रहा है।
ओम नमः शिवाय।
बदल रहे मूल्यों के इस दौर में पांडे परिवार जो सच है, शिव है, सुंदर है, उसे बचाए रखने की कोशिश में।
जय शिव ओंकारा स्वामी हर शिव ओंकारा, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव अर्धांगी धारा। ओम हर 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 महादेव।